साहित्य, कला और संस्कृति के मंच KALAM KATHA में आपका एक बार फिर स्वागत है। नमस्कार साथियों, मैं मुकेश पाटीदार आज आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ एक रोचक और प्रेरणादायक कहानी, मज़ेदार चाय। उम्मीद है आपको प्रस्तुति पसंद आएगी। आइए सुनते हैं आज की कहानी। इक्कीस बाईस की उम्र जोश और कुछ कर दिखाने की लालसा की उम्र होती है। हर्ष, शिवम और अखिल भी उम्र के इसी दौर से गुजर रहे थे। तीनों की अटूट मित्रता और साथ साथ कॉलेज पूरा करने से उनका जोश भी तिगुना हो गया था। तीनों ने तय कर लिया था कि पढ़ाई खत्म करने के बाद नौकरी के लिए तैयारी साथ ही शुरू करेंगे। तीनों ने अनुमति लेकर विश्वविद्यालय की लाइब्रेरी में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी। परीक्षा में वैसे तो साल भर था, लेकिन कठिन प्रतियोगिता के कारण तीनों ने सुबह नौ से रात नौ बजे तक तैयारी करना शुरू कर दिया। खाने के लिए साथ ही टिफ़िन ले आया करते और दो तीन घंटे पढ़ने के बाद पास ही नुक्कड़ की चाय की दुकान पर नियम से चाय पीने जाने लगे। दुकान वैसे तो पास ही थी, लेकिन गपियाते हुए आते जाते यह तीनों दोस्त कोई दस पंद्रह मिनट का समय तो काट ही दिया करते थे। वर्मा टी स्टॉल के वर्मा जी भी अब तीनों को बहुत अच्छी तरह से पहचानने लगे। तीनों को दूर से आता देख तुरंत गर्मा गर्म चाय के गिलास भर दिया करते। वर्मा जी खुद तो बमुश्किल आठवीं पास कर पाए, लेकिन पढ़ने लिखने वालों को खूब समझते। वे सदा मुस्कुराते और चाय पिलाते पिलाते हँसी मजाक भी किया करते। उनकी चाय के स्वाद व खुश मिजाजी के चलते दुकान पर खूब भीड़ रहने लगी थी। सुबह छः बजे से रात के ग्यारह बजे तक बिना थके एक जैसे स्वाद की चाय अगर कोई पिला सकता था तो वो सिर्फ वर्मा जी थे। उन्हें दुनिया जहान से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं होता। वे तो बस अपनी चाय और चाय पीने वालों को ही दुनिया समझते। चाय पीने वालों के चेहरे पढ़ना भी वे खूब सीख गए। मौका देख मजाक में पूछ ही लेते कि क्या हाल है। तैयारी करते करते लगभग दस माह हो गए थे। एक दिन तीनों को आता देख वर्मा जी ने चाय के गिलास तैयार किए और उनके आते ही पूछा, क्यों भाई हर्ष, परीक्षा कब है? हर्ष गिलास उठा रहा था और कुछ बोलता उसके पहले पीछे खड़ा शिवम बोला, अरे पढ़ पढ़ कर धुआं निकलने लगा है और आपने भी परीक्षा की याद दिला दी। हर्ष बोला, अब से चालीस दिन बचे हैं, बस आप तो दुआ करो। वर्मा जी तीनों को देख मुस्कुरा दिए। तीनों ने चाय पी और गपशप करते हुए चले गए। वक्त बीता, परीक्षा आई और महीने भर बाद परिणाम भी आ गया। तीनों के हाथ कुछ नहीं लगा। अब सिवाय फिर से परीक्षा की तैयारी के अलावा कोई रास्ता नहीं था। तीनों ने फिर से लाइब्रेरी जाने का सिलसिला शुरू कर दिया। सिलसिला तो चाय पीने का भी था, वह भी चालू हो गया। तीनों को देख वर्मा जी ने चाय तैयार करके रख दी। तीनों ने चाय पी, पैसे दिए और वापस चल दिए। वर्मा जी ने मुस्कुराते हुए पैसे लिए और चाय बनाने में लग गए। रास्ते में हर्ष बोला, यार वर्मा जी ने तो अपनी परीक्षा के बारे में कुछ पूछा ही नहीं। अखिल बोला, अच्छा हुआ, पूछ लेते तो क्या बताते, चल छोड़। तीनों वापस लाइब्रेरी पहुंच गए। आज लाइब्रेरी में इन तीनों की मुलाकात संतोष से हुई। वह भी परीक्षा की तैयारी के लिए वहां आने लगा था। अब चारों पढ़ाई के साथ साथ चाय की चुस्कियों में भी साथी बन गए। संतोष चाय वाले वर्मा जी से खूब घुल मिल गया था। एक दिन चारों चाय की दुकान पहुंचे, चाय उठाई और पीने लगे। तभी संतोष बोला, भैया आज चाय और पीने का मन है, एक कट और दे दो। वर्मा जी बोले, अरे वाह, यह लो। संतोष ने पूछा, एक बार में कितनी चाय बनाते हो? वर्मा जी मुस्कुराते हुए बोले, संतोष भाई, क्या एक साथ पूरी केतली पीने की इच्छा है? पता है इसमें पचास कट बनती है। संतोष, एक केतली कितनी देर चलती है? वर्मा जी, यही कोई दो घंटे। संतोष बोला, यह हर बार आप दो घंटे में नई चाय बनाते हो, उसके बाद भगोनी से केतली में डालने से पहले आप चखते हो। संतोष आगे कुछ बोलता चला गया। तभी वर्मा जी बीच में उसे बोले, आप मेरी चाय दिन में तीन चार बार तो पीते हो, हर बार एक जैसा स्वाद आता है या नहीं? संतोष बोला, हाँ आता है। वर्मा जी और ग्राहकों की चाय गिलास में डालते हुए बोले, अरे भाई इसलिए चखता हूँ ताकि मेरी चाय की परीक्षा में तुम लोग मुझे फेल ना कर दो। सभी हंस दिए और संतोष बोला, आपकी चाय को तो कभी कोई फेल ही नहीं कर सकता। संतोष ने वर्मा जी को चाय के पैसे दिए, पलट कर जाने लगा। तभी वर्मा जी ने उसे रुकने का इशारा किया और बचे हुए पैसे देते हुए बोले, संतोष भाई, कहीं चाय की दुकान खोलने का इरादा तो नहीं कर लिया? इस बात पर सभी हंस दिए। संतोष ने तीनों से कहा, आज चाय में मज़ा आ गया। यह वर्मा जी भी एकदम कलाकार इंसान है। चाय दिल से बनाते हैं और दिल से पिलाते हैं। आज वर्मा जी की चाय और उनकी बातों से संतोष को एक अजीब सी ऊर्जा का एहसास हो रहा था। लाइब्रेरी में रखी माँ सरस्वती की तस्वीर को प्रणाम कर वह अपनी टेबल पर बैठ गया। आज दिमाग ने जैसे तय कर लिया था कि वह वर्मा जी की बातों को भूलेगा नहीं। दिन रात सुबह शाम आते जाते रहे, पढ़ाई और चाय के दौर चलते रहे। परीक्षा का दिन आया और परिणाम का इंतज़ार शुरू हो गया। परिणाम आने के एक दिन पहले चारों दोस्त वर्मा जी की स्टॉल पर चाय पीने गए। बारिश के मौसम में चाय का मज़ा कुछ और ख़ास था। कल आने वाले परिणाम ने चारों को उत्साहित भी कर रखा था, तो बेचैनी भी कुछ कम नहीं थी। वर्मा जी उनके चेहरों को खूब पढ़ रहे थे। बोले, दोस्तों कल चारों चाय पीने जरूर आना। बस अब क्या था, चारों ने तय कर लिया कि कल इंटरनेट पर परिणाम देखकर सीधे यहीं एकत्र होंगे। रात बीती, सुबह हुई। चारों बहुत उत्सुक थे। यह पता था कि परिणाम तो तय समय पर ही आएगा, फिर भी उत्सुकता इतनी थी कि सुबह से न जाने कितनी बार कंप्यूटर चालू कर देख चुके थे। आज बादलों के चलते सूरज खूब आंख मिचोली खेल रहा था। उमस ने बेचैनी को चरम तक पहुंचा दिया था। अब कुछ मिनट दो मिनट का समय बचा था। चारों ने अपने अपने घर पर कंप्यूटर स्क्रीन पर नज़रें गड़ा रखी थी। ठीक समय पर परिणाम सामने था। कोई संशय नहीं रहे, इसलिए चारों ने बार बार परिणाम को सुनिश्चित किया। परिणाम से उदासी भी थी तो खुशी भी थी। अब तो चारों के कदम खुद ब खुद मिलने को चल पड़े। बादलों के चलते धूप छांव को पार करते वे चारों वर्मा जी की स्टॉल पर एकत्र हो गले लग लिए। चारों की आंखों में आंसू छलक पड़े। वे भी ऐसे कि समझ से परे थे। आंसू खुशी के थे तो गम के भी थे। हाँ, गम था तो तीन के फेल होने का और खुशी थी तो एक के पास होने की। समझ समझ के इस फेर में वर्मा जी भी पड़ गए। उन्होंने चखने के लिए चाय कप में डाली तो समझ ही नहीं आया कि चाय मीठी हुई या नहीं। कप नीचे रख बोले, अरे तुम चारों मुझे कुछ बताओगे? तुरंत ही हर्ष चिल्ला पड़ा, भैया अपना दोस्त अफसर बन गया, मिठाई खिलाओ। आसपास सभी स्तब्ध खड़े चारों को देखने लगे। तभी संतोष वर्मा जी के पैर छूने को झुका।
तुरंत ही वर्मा जी ने उसे गले लगाकर बधाई देते हुए कहा, अब चाय की दुकान खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी अफसर। संतोष बोला, आज मुझे नौकरी मिली है तो इसमें आपका सबसे बड़ा योगदान है। आपकी चाय बनाने की लगन ने मुझे मन से पढ़ाई करने की इच्छा जगा दी। मैंने देखा कि आप हर दो घंटे में पचास गिलास चाय बनाते और उसे चखते। ऐसा आप दिन में लगभग सात बार करते हो, जिससे चाय का स्वाद गुणवत्ता हमेशा एक जैसी बनी रहती है। एक दिन मैंने आपसे चाय चखने का कारण पूछा तो आपके उत्तर से मुझे परीक्षा में सफलता पाने की चाबी मिल गई। उस दिन से मैंने हर पढ़े हुए पाठ को जांच कर देखा कि मैं कैसा समझाऊं और फिर उसे कैसे लिखता हूँ। यह जांच करना आपके चाय चखने के समान था। यदि प्रश्न के उत्तर में कमी होती तो तुरंत सुधार करता। बस फिर क्या था, परिणाम आपकी मज़ेदार चाय के समान सामने है। वर्मा जी ने बातों बातों में कब मिठाई खिला दी पता ही नहीं चला। धन्यवाद। साथियों, तो ये थी आज की कहानी मज़ेदार चाय। उम्मीद है आपको कहानी पसंद आई होगी। यदि आप भी साहित्य से जुड़े हैं और लेखन कार्य कर रहे हैं तो आप अपनी रचनाएं कलम कथा के ईमेल एड्रेस या व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। हमारा प्रयास होगा उन कहानियों की प्रस्तुति कर सकें। धन्यवाद। नमस्कार।